प्राइवेट यूनिवरस्टी ये दुकाने जो चल रही है बेड की इनको हटाने की किसी की हिम्मत नहीं होगी ऐसे ही चलता आ जाएगा और अच्छी नीती आ जाएगी अच्छे शब्द आ जाएंगे एक तरफ critical thinking जैसा शब्द इस्तेमाल किया जाता है दूसरी तरफ लोग चिंता और दर्द दिखाई नहीं दिया और चौती बात शिक्षा का जो commercialization को रहा है उसके बारे में हम लोगों के शोर मचाने के बाद एक पैरा तो डाल दिया गया है लेकिन दरसल commercialization को रोखने की कोई व्यवस्था नहीं है और दूरा तूसरा foreign universities के लिए रास्ता पहले से भी ज्यादा खोल दिया गया है जिसका मतलब है commercialization और privatization बढ़ेगा 25% seat EWS के लिए reserve की गई थी उसके बारे में चुपी है ड्राफ्ट तो इसके बारे में कहता था कुछ government है अब चुपी साथ नहीं गई है मतलब ले देके इसको हटाने की तैयारी हो रही है ऐसा मेरा संदे जिसके बारे में alert होने की जबूँ आर्टी एको amend किया जा रहा जाएगा और इसमें जो सुझाव है उससे लगता है कि 2009 में जो आर्टी के लिए standard set किये गए थे कि हर स्कूल में कम सकम इतना space होना चाहिए classroom ऐसे होने चाहिए यह सुधाय होनी चाहिए इसको dilute किया जाएग यह पूरी जो 60 पेज की policy है new education policy तो सब लोग जानना चाहते हैं कि इस policy में है क्या कैसी है क्या गलत है क्या सही है मैंने इसके बारे में कुछ दो-चार बाते हैं इसके हक में कल रात को कह दी तो कई लोग पलटके पूछ रहे हैं अच्छा चाता क्या तुम इसका समर्थन कर रहे हो तो मैंने सोचा चलिए इसके बारे में एक चर्चा कर ले कि कुल मिला के ये policy क्या है इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा है क्या आशंका है और हमें इसके बारे में क्या रूफ बनाना चाहिए पहली बात तो आपको बता दू कि पॉलिसी है क्या देखे देश में शिक्षा का कुल मिला के क्या orientation हो क्या vision हो उसके लिए एक education policy बनाई जाए यह कोई legal document नहीं है कोई constitutional document नहीं है इसलिए इस policy में जो लिखा है उसका कल सुबह कोई असर नहीं होगा यह एक overall vision है framework है कुछ fundamental principles है जो बताये गए है यह document देश में 10-15-20 साल बाद बनाया जाता है पहली बार यह document बना था साथ के दशक में जब कोठारी commission आया था बहुत बड़े विद्वान थे कोठारी साब शिक्षाविद एक commission आया था 1968 में उसके बाद पहली बाद एक policy बनी education policy of the country जिसने overall frame दिया कि देश में शिक्षा के purpose क्या होने चाहिए, school में किसे होना चाहिए, university में कैसे होना चाहिए तो एक छोचे टुकड़े को नहीं, सब टुकड़े को जोडते हुए एक समग्र तस्वीर बनाना एक comprehensive picture देना ये काम होता है education policy का 1968 में पहली बाद आये, उसके बाद अंदाजन 20 साल बाद 1986 में उस policy को revise किया गया नई policy बनाए गए education policy, तब उसे new education policy का आ गया तो 1986 में गाजीब गांदी के सब, फिर 92 में उसको थोड़ा revise किया गया उसी policy को तो दूसरी policy का revise बर्शन था, 1992 के बाद 2020 अब आई है, 28 years के बाद ये policy आई है जब से NDA सरकार आई, उन्होंने कोशिश की थी, पहले जब स्मिती रानी जी मंत्री थी उन्होंने एक समीती बनाई थी, TRS सुब्रुमंडन जी के निच्चतु में, उस समीती ने अपनी रिपोर्ट दी, शायद सरकार को पसंद नहीं आई, उस पे बात नहीं बनी, फिर उसके बाद एक दूसरी कमीटी बनी, ये कसुरी रंगन जी के अध्यक्रता में, उसने पि कपड़ा चान में चोड़ लेके 60 पेज की एक समरी बनाई है, जो कि जिसे सरकार ने कल नई एजुकेशन पॉलिसी की तरह रिलीज किया है, संयोग से जब ये रिपोर्ट आई थी, ड्राफ्ट रिपोर्ट आई थी, तब मैंने इसके बारे में लेक लिखा था, तब मैंने अगरे रहता है कि किसी भी पॉलिसी को देखते वक्त, किसी भी विशय पे अपनी बात मनाते वक्त, हम केवल और केवल ये ध्यान ना दें कि किस सरकार का है, मैं इसके पक्ष में हूँ या विपक्ष में हूँ, हमारे देश में दरसल विपक्ष का मतलब के अवल विरोध हो इसलिए जब ड्राफ्ट आया था इस policy का एक साल पहले तो मैंने कई दोस्तों को हैरान करते भी लिखा था कि दरसली ठीक ठाक ड्राफ्ट है अच्छी है अगर इस आधार पे सरकार नीती बना लेती है तो कोई बुरी बात नहीं अब जब ड्राफ्ट आ गया है तो क्या स्थिती है वो मैं आपको अगले 10-12 मिनिट में बताऊंगा बहुत छोटी चर्चा होगी इसके आखिर में प्रशनों का उत्तर मैं नहीं दे पाऊंगा इसलिए भी कि मुझे कई और प्रोग्राम भी करने है और इसलिए भी कई दोस्तों ने कहा है कि अपना फेस्बुक थोड़ा छोटा रखा करो छोटा रखते हैं तो लोग पढ़ते हैं इसलिए इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी का सार क्या है क्या अच्छा, क्या बुरा, क्या होगा पहली बात मैंने आपको कही याद रखिए ये खाली एक एजुकेशन फ्रेम है इसके आधार पे कानून जब बनेगा तब बनेगा जब कानून बनेगा तब लागू होगा रेगुलेशन चेंज होंके तब लागू होगा बजट आएगा तब पैसा मिलेगा अभी से इसके आधार पे कोई आपने शक्रशना निकालिये पुराना इतिहास दुर्भाग्यवशिस देश में ये रहा है कि एजुकेशन पॉलिसी आती है उसके बाद सरकार अपने मन माने तरीके से उसके जो हिस्से को लागू करना चाहती है कर देती है इसमें कुछ ना करें आप और मैं कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये कानून नहीं है regulation नहीं है rule नहीं है notified नहीं है ये budget का item नहीं है जब BJP ऐसा कुई education पे document लाती है तो हम सब के मन में क्या-क्या डर होते है हम इसका मेरे मन में डर होता है या कि बहुत सी घटिया तरह की चीजों को पेश करेंगे, अंदविश्वास पेलेंगे, इस तरह का डर कई लोगों के मन में रहता है, मेरे मन में भी था क्योंकि बीजेपी सरकारों ने कोछ जगें पे किया था, वो नहीं है, उस तरह का रंग नहीं है, इसमें कोछ छुट- चीजें हैं, जैसे सेख्लोरिज्म श्रत के इस्तेमाल से बड़ा परहेज किया है, बच-बच के चले हैं, बीच-बीच में भारतिय संस्कृति की पांच जसबार बात कर देते हैं, जो अच्छी बात है, उसमें कोई बुरा नहीं है, दूसरा मेरे मन में डर क्या था, दूस कमर्शलाइजेशन की बात को ठीक से एड्रेस नहीं किया गया है, लेकिन मैं उसके उपर आओंगा, लेकिन कम से कम सीधे तोर पे ये नहीं कहा गया है, इस पॉलेसी के अंदर, कि स्टेट विड्रॉ करना शुरू कर दे, स्टेट रिट्रीट कर दे, बलकि इसकी पॉलेसी म का स्कोप बहुत नेरो तो नहीं हो जाएगा, कि बस चुप चाप से अपनी टेकनिकल एड़्ुकेशन लो, इंजिनियर बनाओ, ये लो, नौकरी लो, और शिक्षा का जो क्रिटिकल थिंकिंग, सोचना, लिबरल जो आसपेक्ट शिक्षा का होना चाहिए, एक बेहतर इंसा बनाना जो शिक्षा का उर्देश्य होना चाहिए, वो सब हट जाएगा, कम से कम कागज पे वैसा भी नहीं है, कागज पे उन सब बातों को कहा गया है, अब ये बात अलग है कि ये कहना की क्रिटिकल थिंकिंग बनाओ, और दूसरी तरफ आप काम विर्कुल उल्टे कर रह वैसा नहीं है, और अच्छी बात है, ये डॉक्यमेट इससे पहले जितने भी डॉक्यमेट आये थे, यूपीय के जमाने में, कॉंग्रेस के जमाने में, जनतार पार्टी के जमाने में, उन सब डॉक्यमेट को बिल्ड करता है, जो की होना भी चाहिए, मुख्य बाते क्या ह होना चाहिए, Right to Education तो 2009 में बना था, जिसमें कहा था Free and Compulsory Education from 6 years to 14 years, 6-14 साल तक था, अब उसको बढ़ा के document कहता है, from 3 years to 18 years, बढ़िया बात है, होना चाहिए, अगर कर दिया तो शांदार बात है, दूसरा, ये कहता है कि मिटे मील स्कीम के साथ-साथ बच्चों को ब्रेकफस्ट भी देना चाहिए स्कूल में, क्योंकि बच्चे बेहतर खाएंगे तो पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान देंगे, अच्छी चीज़ है, होना चाहिए, तीसरा, ये कहता है कि ट्रॉप आउट रेशो को कम करना चाहिएं कि जो बच्चे स्कूल से छुट जाते हैं, जो 100 बच्चे पहली क्लास में एड्मिशन लेते हैं, उससे आगे जाते जाते सिर्फ 40 बच्चे बच्चते हैं, ये कहता है कि नहीं, उन बच्चों को हमें लाना है और अगले 10 साल त इस पे बहुत ध्यान देता है और मेरे को बहुत अच्छी चीज़ लगती है, इसको हम नरसरी कहते हैं न, कि बच्चा का ज्यादातर मानसिक विकास 8 साल की उम्र तक हो जाता है, और 3, 4, 5 साल का जब बच्चा होता है, वो बहुत क्रिटिकल होता है उस बच्चे की mental faculties के ल स्कूल के अंदर नरसरी शुरू करें, हर बच्चे कोई शुक्षा मिलनी चाहिए, और इस पे साधन लगाने चाहिए, इस पे बहुत ध्यान दिया जाना चाहिए, मेरे ख्याल से इस दस्तावेज के सबसे अच्छे आस्पेट्स में से यह है, ECC, वैसे इसके बारे में 2013 में को, दलेत, आदिवासी, गरीब बच्चे को, कहता तो है, मगर उसके बारे में क्या करना चाहिए, कितना पैसा दिया जाएगा, इसके बारे में कुछ खास बात नहीं कहता, मैं इस पे आऊंगा, ECC, चटी बात कहता है, स्कूल कॉम्प्लेक्स, आजकल इतने छुट-छुट स्कूल हो गए हैं, कि एक स्कूल के लिए अपना म्यूजिक टीचर रखना, अपना फिजिकल ट्रेनिंग का टीचर रखना, अपनी लाइबरेरी रखना संभव नहीं, तो कुछ स्कूलों को उसके साथ के से जोड़के, स्कूलों को पूल करके, स्कूल को फिजिकली पूल न नहीं है, दूस्ट, साथमी बात, नहीं स्वारी, शायद आठमी है ये, कहते हैं कि टीचर की recruitment में, टीचर की recruitment के अंदर उन्हें fair recruitment की जानी चाहिए, पैरा teachers जो recruit हो रहे हैं, ऐसे teacher 5000 तनखादी के सरकार recruit कर लेती है, शिक्षा मित्र किसी को बोल देते हैं, कुछ और नाम बोल देते हैं, ये वेवस्था बंद होनी चाहिए, बहुत बढ़िया बात, ये इससे पहले JS वर्मा कमीटी कह चुकी है, शिक्षा के बारे में, अच्छा वीचार है, सरकार के document में आया है, मैं इसका समर्थन करता हूँ, ये शिक्षा मित्र वगरा के नाम से बंद कीजिए, guest teacher ये वो सम बंद कीजिए, proper नौकरी दीजिए, अगर शिक्षा को अपनी नौकरी की पर्मनेस नहीं होगी, बिचारा पढ़ाएगा कैसे, और इस सिर्फ पैसा बचाने के लिए शिक्षक की तंखा काटना और उसको contractual listening की नौकरी देना गलत सिस्टम है, नौनी बात कहता है कि शिक्षा में Directorate of Education का जो सामराज्य है, वो खत्म करके, board अलग हो, सरकारी स्कूलो की funding कोई और करे, और स्कूलों के regulation का काम कोई और agency करे, बिचार बुरा नहीं है, और आखरी बात ही कहता है, medium of instruction जिसके बारे में बहुत बहस हो रही है, क्या कहता है, कि बच्चे को पहली पाच क्लास में अपनी मात्र भाशा या घर में जो भाशा बोली जाती है, उसके policy ने ये बात कही है, पिछले 50 साल से पिछली दोनों नीतियों ने भी exactly यही कहा था, और इसके अराबाद three language formula कहा है, जो फिर देश की पिछले 50 साल से policy है, पता नहीं बवाल क्यों है, बवाल इसलिए है कि सब लोगों को लगता है English medium, मेरा बच्चा English medium में पढ़ा नहीं तो हर बच्चे को मिलना चाहिए, English medium में learn करना बिल्कुल बेवकुफी की बात है, क्योंकि ये जो English medium school कोकर मुत्ते की तरह हर गाओं में आ रहे हैं, हर शेर में, हर बस्ती में आ रहे हैं, ना तो बच्चे को English आती है, ना ये टीचर को English आती है, का स्कूल है भाई, हाँ तो education न इम्मत नहीं है, कि वो English medium school चलाने वालों की जो ठेकेदारी है, उसका विरोध कर सका, होगा नहीं, आप ना तो आशा बांध है, ना आप चिंता करें, किसी के इम्मत ने इस देश में काम करते हैं, हाइर education के बारे में क्या कहती है, नीती हाइर education में कहती है, कि ये जो single discipline universities ब आदेता है, ये policy कहती है, नहीं, ये बिल्कुल गलत system है, multi-disciplinary universities होनी चाहिए, मेरे विचार से बहुत अच्छी recommendation है, बंद करने की हिम्मत इस देश में किसी की नहीं होगी, वो एक अलग बात है, दूसरा वो कहते है, liberal education, IIT जो बच्चे engineering कर रहे हैं, उनको भी sociology पढ़ाईए history पढ़ाईए, literature पढ़ाईए, जैसा दुनिया में हर जगह होता है, सिरफ हमारे यहाँ हैं कि engineer को कुछ नहीं पढ़ाए जाता engineering के सिवा, आप सब विशे पढ़ाईए, अच्छी recommendation ये इसके बारे में इन्होंने की है, higher education के बारे में ये कहा है कि UGC नामक जो संस्था है, जो सब कुछ करती है, मैं भी उसका member था, वही आपकी university को grant भी देती है, वही आपकी academic चीज़ों को accreditation भी करती है, वही आपकी quality भी set करती है, वही आपका curriculum भी बताती है, ये सब काम अलग-अलग संस्था होती है, मेरे विचार से एक अच्छी चीज है, ये यश्पाल committee ने क के अंदर एक committee बननी चाहिए, राष्ट्रिय शिक्षा आयो, देश भर के हर राज्यों का एक एक representative हो, तीस बड़े शिक्षा विध हो, और देश का शिक्षा मंत्री जो है, उसका अध्यक्ष हो, पहले draft में प्रधान मंत्री को बनाया था, जिसका हमने विरोध किया था, आखरी सुझाव है शिक्षा के बारे में पैसे का, ये committee कहती है कि कम से कम 6%, GDP का 6% देना चाहिए, फिलहाल 4-4.5 के बीच में मचूलते रहते हैं, 6% देना चाहिए, ये कहती है कि सरकार के खर्चे का कम से कम 20% शिक्षा पे लगाना चाहिए, आजकल 10-12-15 पी भंगोंते रह अब आप कहेंगे योगिन जी तो अच्छी अच्छी बाते आपकी ना रहे हैं, पाच सचे इसमें काफी बाते बहुत अच्छी हैं, निती में, लिखी वी अच्छी बाते हैं और अच्छी बाते हैं, तो मैं क्यों उसको गलत बता हूँ भाई, क्या कोई संदे हैं, हाँ, म कि हर स्कूल में कम सकम इतना स्पेस होना चाहिए, क्लास्रूम ऐसे होने चाहिए, ये सुरिधाय होनी चाहिए, इसको डाइलूट किया जाएगा. इसके बारे में भी डर है कि ये जो 25% सीट EWS के लिए रिजर्व की गई थी, उसके बारे में चुपपी है. ड्राफ्ट तो इस जो ऐसे समुदाय से आ रहे हैं, पहली बार आ रहे हैं, जिनके घर में कभी शिक्षा नहीं है, जिनको साधन की जरूरत है, उन बच्चों के लिए विवस्था के बारे में दो-चार पैराग्राफ तो लिख दिये गए हैं, लेकिन उसमें है कुछ नहीं. तो जो गरीब मार कमर्शिलाइजेशन को रहा है, उसके बारे में हम लोगों के शोर मचाने के बाद एक पैरा तो डाल दिया गया है, लेकिन दरसल कमर्शिलाइजेशन को रोखने की कोई व्यवस्था नहीं है, और दूरा तूसरा, फॉरेन उनिवरस्टी के लिए रास्ता पहले से भी ज्या किया था, आम तोर पे शिक्षा नीती बहुत सुन्दर बातें कहती है, लेकिन व्यवहार में जो नीती पालन की जाती है, उसका इस शिक्षा नीती से कोई सम्मंद नहीं, यही मुझे डर है, मुझे डर यह है कि ले दे के सरकार काम सिर्फ 3-4 करेगी, इसकी 3-4 बाते हैं ज एक तो early childhood care के लिए पैसा दिया जाएगा, जो अच्छी चीज है, दूसरा बच्चों की literacy बढ़ाने का एक special program चलेगा, जो की बढ़िया चीज है, तीसरा school complexes जिसके बारे में दो विचार हैं, कहीं पैसा बचाने के लिए तो नहीं किया जा रहा, चौथा teacher education के अंदर कुछ क तो ले दे की चार-पांच चीजे होगी, बाकी चीजे नहीं होगी, medium of instruction के बारे में जितनी भी बहस हो ले, आप भी यहीं है, मैं भी यहीं हूँ, कोई अंग्रेजी medium school हटाने की किसी की हिम्मत नहीं होगी, private universities ये दुकाने जो चल रही है, B.A.D. की, इनको हटाने की किसी क हिम्मत नहीं होगी, ऐसे ही चलता आजाएगा, और अच्छी नीती आजाएगी, अच्छे शब्द आजाएंगे, एक तरफ critical thinking जैसा शब्द इस्तेमाल किया जाता है, दूसरी तरफ लोगों को डरा के चुप किया जाता है, एक तरफ institutional autonomy की वकालत होती है, दूसरी तरफ university के अंदर आप seminar भी करेंगे या नहीं, उसके रिए vice chancellor से permission लेनी होती है, एक तरफ scientific temper की वकालत की जाती है, और मंत्री जिस तरह का भाशन देते हैं, उससे क्या होता है, तो शिक्षा नीती के शब्द अच्छे है, बशर्ते इसे वास्तव में लागू किया जाए, बशर्ते इ इसके आधार पे काम, काम पे ध्यान दीजिएगा, शब्दों पे नहीं, देखिएगा RTE Act, एक्चुली अमेंड होता है के नहीं, तीन से अठारा साल तक एक्चुली दिया जाता है के नहीं, बजट एक्चुली इंक्रीज होता है के नहीं, गरीब बच्चों के लिए scholarship एक् झाल झाल